हाय हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल। देखो फरवरी का महीना होने वाला है खत्म और आ रहा है मार्च, और मार्च में हो रही है 10 बड़ी फिल्में रिलीज। और ये मार्च महीना ना 2022 का सबसे बड़ा महीना होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर एक से एक बड़ी फिल्म को रिलीज किया जाएगा, चाहे वो बॉलीवुड की हो, हॉलीवुड की हो या हो साउथ हिंदी डबेड। अब ये फिल्में कौन सी होने वाली है उन सबको जानने के लिए तो आपको हर बार की तरह एक छोटा सा ही काम करना है। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। तो यार कर दो। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। पहली जो फिल्म होने वाली है वो होने वाली है तुलसीदास जूनियर, जो कि एक स्पोर्ट ड्रामा ही फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं आशुतोष गोवारिकर, जिसके लीड रोल में आपको नजर आएंगे संजय दत्त, साथ में लेट राजीव कपूर। और इस फिल्म की जो कहानी होने वाली है वो होने वाली है स्नूकर गेम पर, जिसमें दिखाया जाएगा एक बच्चा जिसकी इंस्पिरेशनल कहानी इसके अंदर दिखाई जाने वाली है, कैसे वो अपने पिता को सम्मान दिलाने के लिए स्नूकर का अच्छा खासा प्लेयर बन जाता है और उसे ट्रेनिंग देते हुए नजर आने वाले हैं इसमें संजय दत्त, जिसका ट्रेलर लॉन्च कर दिया गया और जिस फिल्म को रिलीज किया जाना है 4 मार्च को सिनेमा घरों में। दोस्तों बात करें दूसरी फिल्म जो होने वाली है झुंड, जो कि एक बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं नागार्जुन मोंजले, जिसके लीड रोल में आपको अमिताभ बच्चन नजर आने वाले हैं। और इस फिल्म की जो कहानी होने वाली है वो होने वाली है विजय वर्से के ऊपर। और विजय वर्से वही है जो कि फाउंडर हैं सोकर एनजीओ के। जी हाँ दोस्तों, जो कि एक स्लम एरिया में खोला गया था, जिसके अंदर कुछ बच्चों को लेकर वो एक फुटबॉल टीम को बनाते हैं। ये सब करते नजर आने वाले हैं आपको अमिताभ बच्चन इसी फिल्म के अंदर, जिसका ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है, जिसे देखने के बाद काफी दमदार फील हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, अमिताभ बच्चन काफी दिनों बाद लीड रोल में आपको नजर आ रहे हैं। और आपको बता दें इस फिल्म को जो रिलीज किया जाएगा वो रिलीज किया जाएगा 4 मार्च को ही सिनेमा घरों में। दोस्तों बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है द बैटमैन, जो कि एक सुपर हीरो फिल्म होने वाली है, यानी डीसी वर्स का एक और नया सुपर हीरो आ चुका है। यानी कि है तो ये पुराना, लेकिन इसके अंदर आपको नजर आने वाले हैं रॉबर्ट पैटिंसन, वो भी बैटमैन के किरदार में। यानी कि ये सुपर हीरो फिर से करप्शन मिटाने आ चुका है। और इस फिल्म को जो रिलीज किया जा रहा है वो रिलीज किया जा रहा है 4 मार्च को ही सिनेमा घरों में। दोस्तों बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है ईटी, ईटी यानी कि इथरकम थुनिन धवन, जो कि सूर्य की अपकमिंग एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर आपको सूर्य नजर आने वाले हैं धमाकेदार एक्शन करते हुए। और इस फिल्म को जो डायरेक्ट किया है वो किया है पंडी राज ने, जिसके लीड रोल में आपको नजर आने वाले हैं सूर्य। और आपको बता दें इस फिल्म को जो प्रोड्यूस करी है वो सन पिक्चर करी है, जिस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाना है, यानी कि तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम के साथ हिंदी भाषा में भी ये फिल्म आपको सिनेमाघरों में देखने को मिलने वाली है, जो मिलेगी 10 मार्च को। दोस्तों बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है राधे श्याम, जो कि रोमांटिक थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है राधा कृष्ण कुमार ने, जिसके लीड रोल में आपको नजर आने वाले हैं प्रभास, पूजा हेगड़े, भाग्यश्री और भी बहुत सारे कलाकार। और आपको बता दें इस फिल्म का ट्रेलर काफी पहले रिलीज किया गया था, क्योंकि इस फिल्म को 2022 के जनवरी में रिलीज किया जाना था, लेकिन कोरोना की वजह से ये फिल्म डिले हो गई, लेकिन फाइनली अब इस फिल्म को रिलीज किया जा रहा है, जिस फिल्म के अंदर आपको प्रभास नजर आने वाले हैं एक एस्ट्रोलॉजर के किरदार में। जी हाँ दोस्तों, और आपको बता दें ये फिल्म काफी बड़े बजट में बनाई जा रही है, जो कि पैन इंडिया लेवल पर ही रिलीज की जाएगी। और आपको बता दें इस फिल्म को जो रिलीज किया जाएगा वो 11 मार्च को किया जाएगा, जो कि आपको सिनेमा घरों में देखने को मिल जाएगी तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और हिंदी भाषा में भी। दोस्तों बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है द कश्मीर फाइल्स, जो कि बायोग्राफिकल पीरियड ड्रामा है, जो कि रियल इंसिडेंट पर आधारित एक फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर कहानी दिखाई जाने वाली है कश्मीर की 370 धारा की, जिसके लीड रोल में आपको नजर आने वाले हैं अनुपम खेर, मिथुन चक्रवर्ती और भी बहुत सारे कलाकार। और आपको बता दें इस फिल्म को जो लेकर आ रहे हैं वो लेकर आए हैं विवेक अग्निहोत्री। और ये फिल्म ना काफ़ी पहले रिलीज़ की जानी थी, फिर ये रिलीज़ नहीं हो पाई, लेकिन फिर इसे 26 जनवरी 2022 को किया जाना था, लेकिन कोरोना की वजह से भी नहीं हो पाई। लेकिन फाइनली अब इस फिल्म को रिलीज़ किया जा रहा है, जिसका ट्रेलर भी रिलीज़ कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जिसके अंदर कहानी दिखाई जाने वाली है 1990 में कश्मीरी पंडितों के साथ क्या क्या हुआ, कैसे उन्हें भगाया गया, कैसे उन्हें मारा गया, ये सारी चीज़ें इस फिल्म के अंदर दिखाई जाएंगी, जिस फिल्म को रिलीज किया जा रहा है 11 मार्च को सिनेमा घरों में। दोस्तों बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है Bachchan pandey, जो कि crime comedy action drama film होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करें फरहाद सामजी, जिसके लीड रोल में आपको अक्षय कुमार, कीर्ति सनन, जैकलिन फर्नांडिस, अरशद वारसी, पंकज त्रिपाठी और बहुत सारे कलाकार नजर आने वाले हैं। आपको बता दें इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है, जिसे देखने के बाद लग रहा है अक्षय कुमार फिर से सिनेमा घर में धमाका मचाने वाले हैं, यानी कि थिएटर में पब्लिक फिर से वापस आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, जिसके अंदर अक्षय कुमार आपको नजर आने वाले हैं एक बहुत बड़े डॉन के रूप में दोस्तों, यानी कि एक ऐसा गुंडा जो मार फोड़ में काफी ज्यादा इंटरेस्ट रखता है। और आपको बता दें इस फिल्म को जो प्रोड्यूस कर रहे हैं वो साजिद नाडियावाला कर रहे हैं, जिस फिल्म को रिलीज किया जाना है 18 मार्च को सिनेमा घरों में दोस्तों। तो कौन कौन Bachchan pandey देखने जा रहा है कमेंट में जरूर बताइएगा। बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है ऑपरेशन फॉर्चून रसडे गुरूर, जो कि एक American spy action thriller film होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है गाय रिची ने। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फिल्म के अंदर आपको एक्शन करते हुए नजर आने वाले हैं जैसन स्टर्नम, जो कि भाई एक्शन के लिए जाने माने जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फिल्म को जो रिलीज किया जा रहा है वो रिलीज किया जा रहा है इंडिया के अंदर अठारह मार्च को, यानी कि सिनेमाघरों में आप अठारह मार्च को जाके इस हॉलीवुड फिल्म को भी देख सकते हो Bachchan pandey के साथ साथ। बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है रामाराव ऑन ड्यूटी, जो कि एक एक्शन कॉमेडी ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म के अंदर आपको लीड रोल में नजर आने वाले हैं रवि तेजा। जी हाँ दोस्तों, और साथ ही साथ आपको राजीसा विजयन और दिव्यांशा कौशिक भी नजर आ जाएंगे। और हाल फिलहाल के अंदर तो आपको पता है रवि तेजा की फिल्म खिलाड़ी भी रिलीज की गई थी, जो कि पैन इंडिया ही की गई थी। तो इस फिल्म को भी पैन इंडिया लेवल पर ही रिलीज किया जाना है, यानी कि हिंदी में भी ये फिल्म आपको सिनेमाघरों में देखने को मिलने वाली है, जिसके अंदर आपको रवि तेजा नजर आएंगे एक कॉप के किरदार में, यानी कि पुलिस वाले के किरदार में। और इस फिल्म को जो रिलीज किया जा रहा है वो पच्चीस मार्च को रिलीज किया जाएगा। तो भाई रवि तेजा की इस दूसरी फिल्म के लिए कौन तैयार है जरूर कमेंट करके बताइएगा खिलाड़ी के बाद। बात करूंगा नेक्स्ट और लास्ट और सबसे बड़ी रिलीज जो होने वाली है RRR, जो कि एक historical period action drama film होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है एस एस राजामौली ने, जिसके लीड रोल में आपको नजर आएंगे जूनियर एनटीआर, रामचरण, अजय देवगन, Alia Bhatt और बहुत सारे कलाकार। जी हाँ दोस्तों, और आपको तो पता है इस फिल्म का ट्रेलर कब का लॉन्च हो चुका है, क्योंकि इस फिल्म को 2021 में रिलीज किया जा रहा था, फिर 2022 आ गया और 7 जनवरी को इसे रिलीज किया जा रहा था, बट कोरोना के चलते ये नहीं हो पाया। लेकिन फाइनली अब इस फिल्म की नई रिलीज डेट आ चुकी है और इस फिल्म को भी रिलीज किया जा रहा है, जो रिलीज किया जाएगा 25 मार्च को ही दोस्तों। तो 25 मार्च को खिलाड़ी के साथ साथ आप RRR को देखोगे या RRR के साथ खिलाड़ी को, कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों। तो यही थी मार्च में आने वाली 10 बड़ी फिल्में। इनमें से कौन सी फिल्म का आपको बेसब्री से इंतजार है ये कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक के लिए बाय बाय। घर पर रहिए, सेफ रहिए दोस्तों।